fusionfood में आज की रेसिपी है instant Mawa की रेसिपी। बहुत ही आसान है और लाजवाब बनती है। तो यहाँ पर मैंने एक कप भर के milk powder लिया है। आप कोई भी कंपनी का milk powder इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप दूध और दो बड़े चम्मच घी। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं instant Mawa recipe. तो एक पैन को मैंने हल्का सा गर्म किया हुआ है और इसमें हम शामिल करने वाले हैं दो बड़े चम्मच घी। घी को हम थोड़ा सा मेल्ट करेंगे। ये थोड़ा सा हल्का सा घी हमारा मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें शामिल करने वाले हैं मिल्क, दूध, जिसको मैंने पहले से ही उबाल कर ठंडा कर लिया था। तो अब हम इसमें घी में अच्छे से शामिल कर लेंगे और इसके साथ अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा milk powder. करीब एक कप मैंने milk powder लिया है। तो हमें एकदम से नहीं डालना है, वरना इसमें लम्स आ जाएंगे। तो थोड़ा करके आप इसमें शामिल करें, थोड़ा डालें और फिर से इसे चलाएं ताकि लम्स ना पड़े। और ये धीमी आंच पर ही आपको करना है। पाँच से छः मिनट में आपका मावा बनकर रेडी हो जाता है। तो ये बाकी बचा हुआ milk powder भी मैंने इसमें शामिल कर लिया है और अब हम इसे चलाएंगे अच्छे से। और देखिए अभी ये बहुत ही अच्छा स्मूथ आपको लुक होना चाहिए। इसे चलाते रहना चाहिए धीमी आंच पर। पाँच से छः मिनट में आपका ये बनकर रेडी हो जाता है। ये बिल्कुल धीमी आंच पर आपको इसे चलाते रहना है। ट्रेडिशनली जब हम दूध से मावा बनाते हैं तो इसे बहुत पकाना पड़ता है, बहुत ही टाइम लगता है। लेकिन इस तरह से आप मावा बनाओगे तो जल्दी हो जाएगा और आपकी मिठाई जो है वो काफ़ी अच्छी टेस्ट भी आएगी। अगर आप घर में कोई मिठाई बनाना चाहते हो तो इस तरह से आप फटाफट मावा बनाकर कोई भी मिठाई बना सकते हो। ये देखिए धीमी आंच पर ही आपको इसे चलाते रहना है। अगर आप इसे नहीं चलाओगे तो ये नीचे से जल भी सकता है और ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, वरना ये हार्ड हो जाएगा, कड़क हो जाएगा, सख्त हो जाएगा। तो ये देखिए अब पाँच छः मिनट तक अब ये पूरी प्रोसीजर हो ही जाती है, आपका मावा बनकर रेडी हो जाता है। तो अभी थोड़ा सा हमें इसे और पकाना है। ये देखिए ये मेरा फाइनल लुक है मावा का, ये बिल्कुल परफेक्टली बन चुका है। तो अब ये देखिए ये मेरा फाइनल मावा रेडी हो चुका है। इसे बनाने में मुझे करीब पाँच या छः मिनट लगे हैं, धीमी आंच पर ही मैंने बनाया है। तो अब इस टाइम पे आपको कर देना है गैस को बंद और एक बाउल में आप इसे निकाल लें और करीब दो घंटे के लिए आप इसे ठंडा होने के लिए रख दें।
ये बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी मावा बनता है, खुशबू भी काफ़ी अच्छी आती है। यकीन मानिए, आप एक बार ज़रूर बनाएँ instant Mawa और उसकी मिठाई भी बनाएँ। गाजर के हलवे में या कोई भी मिठाई आप इसे बना सकते हैं। तो इसे अब हम ठंडा होने रख देते हैं। ये हमारा मावा बिल्कुल रेडी हो चुका है, बिल्कुल दानेदार लुक दिख रहा है इसका। इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रखिए रेफ्रिजरेटर में। दस दिन तक ये आराम से रहता है। जब आपको मिठाई बनानी हो, इसे निकालें और बनाएँ। तो दोस्तों, बने रहिए fusionfood Trupti के साथ। अच्छा खाए और अपनी सेहत बनाए। शुक्रिया।